नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सबों का हमारे इस YouTube channel Techme Official में। आज के इस वीडियो में हम एक ऐसे टॉपिक के बारे में बात करेंगे जिस पर लोग खुलकर बातें नहीं करते हैं। आपने शायद ही पहले YouTube पे किसी भी बंदे को इस टॉपिक के ऊपर बात करते देखा होगा, लेकिन दोस्तों मेरा काम है, मैं इस टॉपिक के ऊपर इसलिए बात करना चाहता हूं क्योंकि मैं ऐसा नहीं चाहता हूं जितने भी हमारे स्टूडेंट हैं, जितने भी भाई लोग हैं, जितने भी ग्रेजुएट कंप्लीट कर चुके हैं और कुछ लोग हैं जो जॉब कर रहे हैं, और ज़्यादातर ऐसा कांड मेट्रो सिटी के टाइम में होता है जो लोग मेट्रो सिटी में रहते हैं। तो दोस्तों मैं नहीं चाहता हूं कि किसी भी लोगों के साथ Fraud हो, और आप सभी मेरे को जानते हैं कि मैं Fraud से रिलेटेड चीज़ों को अपडेट करता हूं, आपको सारे इन्फॉर्मेशन को कलेक्ट करके आपको सारा सच दिखाता हूं कि आजकल मार्केट में किस तरीके का online fraud होने वाला है। तो दोस्तों ये वीडियो बिल्कुल ही हटके होने वाला है। अगर आपको ये वीडियो पसंद आता है, आपको लगता है कि आपका भाई बिल्कुल सही बातें करता है और आपके लिए अच्छे अच्छे कंटेंट को अपलोड करता है, तो वीडियो को लाइक करना आपके लिए बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाता है, ताकि मेरे को मोटिवेशंस मिले और मैं इस तरह के कंटेंट आपके लिए रेगुलर लेकर आता रहूं, ताकि आपको नॉलेज भी मिलता रहे और आप Fraud से बचते भी रहें। तो दोस्तों अगर आपको ये वीडियो सच में पसंद आता है तो वीडियो को लाइक कीजिएगा और दोस्तों के साथ शेयर कीजिएगा। चैनल पे अगर आप नए होंगे तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, क्योंकि मैं इस तरह की वीडियोस आपके लिए रेगुलर अपलोड करता हूं। तो चलिए शुरू करते हैं। तो दोस्तों अगर हम इस चीज़ के बारे में बात करें तो सबसे पहले मैं आपको बता देना चाहता हूं कि आज इंडिया इतना ज़्यादा डेवलप कर चुका है कि सभी को ये पता चल चुका है कि आज हम अपने मोबाइल फ़ोन से सारा काम कर सकते हैं, घर बैठ के शॉपिंग कर सकते हैं, खाना डिलीवरी कर सकते हैं, गूगल मैप का यूज़ कर सकते हैं, वीडियोस देख सकते हैं, मूवीज़ देख सकते हैं, सारा कुछ हम घर पे बैठ के ऑनलाइन कर सकते हैं। ऐसे में दोस्तों जब से दो साल से लॉकडाउन पड़ा हुआ है तब से ज़्यादातर Fraud के केसेस आ रहे हैं। जितने भी आज Fraud करने वाले लोग हैं वो ज़्यादातर एक्टिव हो चुके हैं और वो क्या करते हैं, लोगों की कमजोरियों का फ़ायदा उठाते हैं। जैसे कि मान लीजिए लोगों को सब कुछ पता है कि आज के मार्केट में सब कुछ ऑनलाइन हो सकता है, ऐसे में वो क्या करते हैं, अपने आप को ऑनलाइन की चीज़ों में बिल्ड कर लेते हैं और लोगों के साथ Fraud करने का यहाँ पे तरीका अपनाते हैं। दोस्तों ऐसा ये इसलिए कर पाते हैं क्योंकि वहाँ पे आप बिल्कुल मजबूर हो जाते हैं, आप गलत चीज़ों में फंस जाते हैं और उनको एक तरह से आप बढ़ावा देते हैं और गलत काम को करने में उनका सपोर्ट कर देते हैं और यहाँ पे आपके साथ Fraud हो जाता है। तो चलिए दोस्तों हम यहाँ पे बिना टाइम को वेस्ट किए हुए आपको बता देते हैं कि हम आज किस टॉपिक के बारे में बात करते हैं। दोस्तों होता क्या है कि हमारे जो इंडिया का जो यूथ है, आपको पता है कि आज इंडिया में 140 करोड़ की आबादी है और उसमें से ज़्यादातर यंगस्टर हैं। जितने भी हमारे ग्रेजुएटेड के स्टूडेंट हैं, जितने भी भाई लोग हैं, जितने भी जॉब कर रहे हैं। तो दोस्तों होता क्या है कि हम कहीं भी रहते हैं, चाहे कॉलेज में होते हैं, चाहे हॉस्टल में होते हैं, चाहे जॉब कर रहे होते हैं तो हमारा जो फ्रेंड सर्किल होता है उसमें से कुछ ऐसे लोग होते हैं जो काफ़ी एक्सपर्ट होते हैं इन सारे चीज़ों में। तो वो लोग कभी ना कभी आपको ऐसा बताते हैं कि यार आराम से अगर तुम इतने पैसे कमा रहे हो यार तो थोड़ा सा खर्च करो अपने आप में, अपनी चीज़ों को एंजॉय करो। और ज़्यादातर वो लोग इस चीज़ में आपको फंसाते हैं, बोलते हैं कि यार आप अगर कॉल गर्ल की सर्विस लोगे तो वहाँ पे आपको काफ़ी मज़ा आएगा। ऐसे सारी बातों को वो आपके सामने रखते हैं। तो दोस्तों अगर आप लंबे टाइम तक ये सारी चीज़ों को सुनेंगे तो आपका भी कभी मन कर जाएगा। ऐसे में काफ़ी सारे हमारे जो स्टूडेंट हैं, ज़्यादातर स्टूडेंट के ऊपर ही ये केस आता है। तो मैं स्टूडेंट को यहाँ पे फोकस कर रहा हूँ और उनको बताना चाहता हूँ कि ज़्यादातर स्टूडेंट होते हैं वो क्या करते हैं, उनको लगता है कि यार आजकल सारा कुछ ऑनलाइन पॉसिबल है, तो ऐसे में वो क्या करते हैं, ऑनलाइन ये सारी चीज़ों को सर्च करते हैं। यहाँ पे दोस्तों इस वीडियो में मैं आपको सारा कुछ ऑनलाइन प्रैक्टिकल करके दिखाने वाला हूँ कि कैसे हमारे जो स्टूडेंट हैं इस गलत डायरेक्शन में जाते हैं और उनके साथ लास्ट में कैसे फ्रॉड होता है। तो दोस्तों अगर आपको पता होगा कि आजकल किसी को कुछ सामान ही क्यों ना खरीदना हो, चाहे किसी भी प्रकार की सर्विस ही क्यों ना लेना हो या फिर किसी बारे में जानकारी लेना हो, तो सबसे पहले वो क्या करते हैं, अपने गूगल पे सर्च करते हैं। तो चलिए यहाँ पे वो गूगल पे किस तरीके से सर्च करते हैं मैं आपको दिखा देता हूँ। जनरली दो दोस्तों वो लोग क्या करते हैं, यहाँ पे गूगल पे सर्च करेंगे। मैं आपको अभी सर्च करके दिखाता हूँ, आपकी स्क्रीन पे सारा कुछ डिस्प्ले हो रहा होगा। सबसे पहले वो क्या करते हैं, सर्च करते हैं कॉल गर्ल्स इन दिल्ली। वो जिस लोकेशन पे रहते हैं, मान लीजिए मैं दिल्ली में रहता हूं तो मैं सर्च कर रहा हूं कि कॉल गर्ल्स इन दिल्ली। जैसे ही दोस्तों आप call girls in Delhi search करते हो, काफ़ी सारे लोग ऐसा करते हैं, तो दोस्तों आप देख सकते हैं कि काफ़ी सारे वेबसाइट यहाँ पे आपको ओपन हो जाते हैं। ये सारे फ्रॉडर के ही वेबसाइट होते हैं और वो अपना साफ साफ यहाँ पे नंबर भी आपको शो करते हैं। आप यहाँ पे देख सकते हैं इस वेबसाइट में आपको इनके टाइटल में ही नंबर दिख रहा होगा। और भी नीचे दोस्तों आप आएंगे तो यहाँ पे आपको कई सारे ऐसे नंबर मिल जाएंगे जो कि कॉल गर्ल्स से रिलेटेड होगा। और आप देखेंगे तो यहाँ पे आपको कई सारे ऐसे वेबसाइट भी ओपन हो जाएंगे। तो दोस्तों यहाँ पे मैं दिल्ली का एग्जाम्पल ले रहा हूँ, आप और भी मेट्रो शहर के यहाँ पे देख सकते हो। अगर आप महाराष्ट्र सर्च करोगे, आप मुंबई सर्च करोगे, आप चेन्नई सर्च करोगे, आप बेंगलोर सर्च करोगे, कहीं पे भी आप बड़े-बड़े शहरों के बारे में सर्च करोगे तो आपके सामने अनेकों ऐसे वेबसाइट मिल जाते हैं। और आज लोग ऑनलाइन इन सारे चीज़ों के ऊपर इतना ट्रस्ट कर चुके हैं, उनको लगता है कि आज हमें ऑनलाइन इस तरह के सर्विस जेन्युइन मिल सकती हैं। लेकिन मैं आपको आज इस वीडियो में सारा सच दिखाऊंगा कि कैसे आपके साथ अगर आप इस तरह के चीज़ों को करते हो तो कैसे आगे चल के आपके साथ फ्रॉड हो सकता है। तो यहाँ पे कुछ लोग क्या करते हैं, यहाँ पे नंबर को ले लेते हैं और नंबर को लेने के बाद उनको व्हाट्सएप पे मैसेज करते हैं। उसके बाद दोस्तों चलिए मैं आपको यहाँ पे लाइव अपने मोबाइल में व्हाट्सएप को ओपन करके दिखाता हूँ कि मेरी क्या-क्या बातचीत हुई, कैसे वो लोग मेरे साथ फ्रॉड करने की कोशिश यहाँ पे करते हैं। तो यहाँ पे मैंने अपने व्हाट्सएप को ओपन कर लिया है। ओपन करने के बाद दोस्तों यहाँ पे मैंने दो एजेंसी से बात की है, एक दिल्ली का है और एक रांची का है। तो यहाँ पे मैंने दिल्ली वाले पे क्लिक कर दिया है। क्लिक करने के बाद दोस्तों यहाँ पे मेरी इनसे बातचीत हुई। बातचीत होने के दौरान दोस्तों मैंने इनको सिंपली मैसेज किया था, हाय मुझे कॉल गर्ल की सर्विस चाहिए। उसके बाद ये बोलते हैं अभी आप कहाँ पे हो, तो मैं दिल्ली का एक लोकेशन इनको बताता हूँ कि मैं कनॉट प्लेस में हूँ और उसी के आसपास मेरा घर है, मैं वहीं पे रहता हूँ। इतना बोलने का देरी हुआ कि ये लोग क्या करते हैं, पहले से सारा फ़ोटो का जुगाड़ कर लेते हैं। ज़्यादातर ये इंस्टाग्राम से या फिर गूगल से फ़ोटो को उठा के अपने पास रखते हैं। काफ़ी अट्रैक्टिव अट्रैक्टिव फ़ोटो ये लोग रखते हैं। उसके बाद इन्होंने धड़ाधड़ मेरे को फ़ोटो सेंड करना यहाँ पे शुरू कर दिया। आपको चलिए मैं एक एक करके इनके फ़ोटो को दिखा देता हूँ। तो दोस्तों आप देख सकते हैं ये लोग मेरे को कुछ इस तरह के फ़ोटो यहाँ पे शेयर किए थे। आपको वीडियो में मैं और भी कुछ यहाँ पे दिखा रहा हूँ। उसके बाद आप देख सकते हैं काफ़ी सारा इनका फ़ोटो था जो इन्होंने मेरे को शेयर किया। उसके बाद दोस्तों मैं ज़्यादातर चीज़ों को जानने के लिए मैंने इनको पूछा कि कितना आप चार्ज करते हो, तो ये मेरे को मैसेज करते हैं कि आठ हज़ार रुपये मैं पूरी नाइट का चार्ज करता हूँ। उसके बाद मैंने कहा कि कुछ पैसे आप कम कर सकते हो, कितना लगेगा इन सारे सर्विस के लिए, तो ये बोलते हैं और भी सारी बातचीत इनसे होती है। मैंने पूछा कि पेमेंट मैं आपको कैसे कर सकता हूँ। उसके बाद दोस्तों अब देखिए बात आती है पेमेंट की। जैसे मैं इनसे पूछता हूँ कि अच्छा मैं पेमेंट कैसे कर सकता हूँ, तो ये बोलते हैं कि आप हैंड टू हैंड भी पेमेंट कर सकते हो, कैश भी कर सकते हो, आप ऑनलाइन भी कर सकते हो। और ज़्यादा ये फोकस करते हैं कि आप ऑनलाइन पेमेंट कर दो तब जाके हम आपको अच्छी सर्विस दे पाएंगे। उसके बाद और भी काफ़ी सारी बातचीत हुई थी कि आप होटल खुद से लोगे या फिर नहीं लोगे, ये खुद पूछते हैं। और इनका एक कॉल रिकॉर्डिंग भी इन्होंने मैसेज किया था। जब मैंने इनको पेमेंट के बारे में ज़्यादातर बोलने लगा कि मैं आपको पेमेंट ऑनलाइन ही करना चाहता हूं, क्योंकि मैं यहाँ पे देख रहा था कि इनकी जो सर्विस है वो जेन्युइन है या फिर नहीं है। तो दोस्तों ये बिल्कुल ऑनलाइन पे एक तरह से बोलते हैं ना कि ज़बरदस्ती मेरे साथ करने लगे कि आप ऑनलाइन पेमेंट कर दो, मैं आपको गूगल पे का नंबर भेज देता हूँ, आपको मैं फ़ोनपे का नंबर भेज देता हूँ। यहाँ पे इन्होंने एक मेरे को ऑडियो क्लिप भी दिया है। मैं आपको ये ऑडियो क्लिप पब्लिकली नहीं सुना सकता हूँ क्योंकि ये उतना ज़्यादा नहीं मतलब सुनाने लायक है, इसलिए मैं आपको नहीं सुना सकता हूँ, नहीं तो मैं सुना देता। उसके बाद और भी ये मेरे को फ़ोटो वगैरह शेयर करते हैं। उसके बाद चलिए मैं आपको यहाँ पे एक और एजेंसी पे क्लिक करके आपको दिखा देता हूँ कि मेरी इनसे बातचीत हुई। यहाँ पे मैंने सेम उनको मैसेज किया, उन्होंने लोकेशन पूछा, मैंने उनको लोकेशन बताया। उसके बाद देखिए दोस्तों यहाँ पे धड़ाधड़ वो लोग फ़ोटो यहाँ पे शेयर करना स्टार्ट कर देते हैं। तो यहाँ पे शेयर करने के बाद उसके बाद इनका जो सर्विस रेट, चार्ज, पेमेंट आप कैसे कर सकते हैं, ये सारा कुछ इनका डिटेल होता है। उसके बाद दोस्तों आपको अब मैं समझाता हूँ कि एक्चुअली इनका जो सेटअप होता है वो कैसे ये लोग सेटअप करते हैं, कैसे लोगों के साथ फ्रॉड करते हैं। तो दोस्तों जनरली इनका कोई एजेंसी नहीं होता है। अगर आप इनको गूगल पे सर्च करोगे, इनसे पूछ के कि अगर आपकी कोई जेन्युइन एजेंसी है तो आप उसके बारे में मेरे को बताओ, मैं आपको जेन्युइनली सामने से मिल के आपको पेमेंट कर दूंगा। या फिर ये सारी बातों को आप इनसे पूछेंगे दोस्तों तो ये आपको बोलेंगे ये लीगल प्रोसेस नहीं है, हम आपको मिल नहीं सकते हैं, आप हमारे रेगुलर कस्टमर नहीं हैं। अगर आप एक दिन रेगुलर कस्टमर बन जाओगे तब हमको, तब हम जाके जनरली आपसे मिल पाएंगे, उसके बाद आपको सारा कुछ दिखा पाएंगे। तो दोस्तों यहाँ पे ये लोग क्या करेंगे, आपको ज़्यादातर एक चीज़ में कन्विंस करेंगे कि आप ऑनलाइन पेमेंट कर दो, और ये सारा फोटो को दिखा के आपको बोलेंगे कि आप ऑनलाइन पेमेंट कर दो। अब कुछ लोग ऐसे होते हैं जिनके पास पैसा होता है और उनको लगता है कि हमें ऑनलाइन ये सारी सर्विस मिल सकती है और हम इस चीज़ का फ़ायदा उठा सकते हैं, तो वो लोग क्या कर देते हैं, पेमेंट कर देते हैं। अब दोस्तों जैसे ही वो लोग पेमेंट कर देते हैं, पेमेंट होने के बाद दोस्तों आपका वहाँ पे व्हाट्सअप नंबर ब्लॉक आने लगेगा, वो आपके नंबर को ब्लॉक कर देंगे, आपका कन्वर्सेशन वहीं पे ख़त्म हो जाएगा, आप रोते रह जाएंगे, आपको कोई भी वहाँ पे जो आपने पैसे भेजे हैं वो पैसा आपको नहीं निकाल पाएगा। अगर आप बैंक में भी जाके कंप्लेन करोगे तो बैंक में अगर आप कोई भी पेमेंट करते हो, मैं आपको ये चीज़ समझा देता हूँ कि अगर आप किसी को भी एक भी रुपया पेमेंट करते हो तो पेमेंट करने के समय जो नीचे आपके सामने प्राइवेसी पॉलिसी होता है, टर्म एंड कंडीशन होते हैं, वहाँ पे साफ-साफ लिखा होता है कि आप अपनी मर्जी से उनको पेमेंट कर रहे हैं, तो यहाँ पे बैंक आपकी हेल्प भी नहीं कर पाएगी। तो यहाँ पे दोस्तों मैं आपको एक बात समझाना चाहता हूँ कि अगर आप एक स्टूडेंट हैं, आप पढ़ाई कर रहे हैं या फिर आप जॉब कर रहे हैं, तो इन तरह की चीज़ों में मत फंसिए, क्योंकि अगर आप एक बार किसी को पेमेंट कर देते हैं तो वहाँ से आपके पैसे को लेने में हालत ख़राब हो जाएगा, आप बिल्कुल भी अपने पैसे को निकाल नहीं पाओगे। और ये फ्रॉडर का काम ही होता है, क्योंकि आपको पता होगा अगर आप गूगल पे सर्च करोगे तो इंडिया में इस तरह की कोई भी सर्विसेज अभी लीगल नहीं है जहां पे आप इस तरह के सर्विस को ले सकते हो। और अगर मैं आपको सच्चाई बताऊं तो इंडिया में अभी भी पॉर्न लीगल नहीं हुआ है। आपने अभी कुछ दिन हाल फिलहाल ही टीवी पे या फिर न्यूज़ में देखा होगा कि शिल्पा शेट्टी के जो हस्बैंड थे उन्होंने एक पॉर्न इंडस्ट्री को चला रहे थे, काफ़ी लंबे टाइम से वो पॉर्न इंडस्ट्री को चला रहे थे बिल्कुल इलीगल तरीके से, तो उनका भी पर्दाफाश हुआ है। तो दोस्तों यही बात मैं आपको समझाना चाहता हूं कि अगर आप गलत काम में फंसोगे, गलत चीज़ों को करोगे, तो एक ना एक दिन एक ऐसा समय आएगा कि जब सारे लोगों को पता चल जाएगा और उस समय आप शर्मिंदगी महसूस करेंगे, आपको बिल्कुल भी वहाँ पे अच्छा नहीं लगेगा। तो यही मैं आपको वीडियो के माध्यम से बोलना चाहता हूँ कि इस तरह की चीज़ों में आप बिल्कुल ध्यान मत दीजिए, क्योंकि ये सारी चीज़ें fake होती है दोस्तों। ये जितने भी फ्रॉडर्स होते हैं वो क्या करते हैं, एक छोटे मोटे वेबसाइट के होस्टिंग खरीद लेते हैं, डोमेन खरीद लेते हैं और वेबसाइट को गूगल पे पब्लिश करके अपने छोटे मोटे वेबसाइट को बना के इस तरह के कांड को करते हैं और लोगों के साथ फ्रॉड करते हैं। I hope दोस्तों ये वीडियो आपको पसंद आएगा। दोस्तों अगर वीडियो आपको पसंद आएगा तो वीडियो को लाइक जरूर कीजिएगा, क्योंकि दोस्तों आपके एक लाइक से मुझे काफ़ी मोटिवेशन मिलता है और मैं रेगुलर वीडियोस को बना पाता हूँ। तो मिलते हैं फिर आपको कुछ इस प्रकार के नए वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।